Hello guys and welcome back to my YouTube channel. So guys, तो आज हम डिस्कस करने वाले craniopharyngioma के बारे में। तो ये usmle वगैरह के अंदर भी आता है, तो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि क्रेनियो वो craniopharyngioma क्या होता है। ये कोजेनाइटल एपिडर्मल tumor है, मतलब बच्चों के अंदर होने वाला है, जो बच्चों के अंदर होता है। इसके अंदर यूजुअली क्या होता है, जो रेथेक्स पाउच होता है, आप लोगों को पता होगा रेथेक्स पाउच क्या होता है। ये pituitary gland को ओरिजिनेट करता है, मतलब pituitary gland जो बनता है हमारा एंटीरियर pituitary gland, उसके ओरिजिनेशन के काम में आता है रेथेक्स पाउच, ठीक है। तो ये जो रेथेक्स पाउच होता है उसके जब रेमिनेंट्स रह जाते हैं, ठीक है, मतलब उसके कोई छोटा टुकड़ा रह जाता है, तो उसकी वजह से हमारा ये craniopharyngioma की कंडीशन आ जाती है, ठीक है। अब usually it is calcified, so due to calcification can be seen in x-ray. तो जब एक्सरे करते हैं, अगर किसी के ये होता है, मतलब किसी के craniopharyngioma है, तो एक्सरे से हम लोगों को पता चल जाता है, क्योंकि ये कैल्सिफाइड होता है रेथेक्स पाउच, तो पता चल सकता है हमको एक्सरे के अंदर, हम देख सकते हैं, ठीक है। It is most common supratentorial tumour in children, ठीक है। ये सुप्राटेंटोरियल tumor है जो यूजुअली बच्चों के अंदर होता है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कोजेनाइटल tumor है, ठीक है। इसके अंदर यूजुअली क्या होता है, ये जो रेथेक्स पाउच होता है उसके अंदर क्या होता है, वो सॉरी ये जो craniopharyngioma होता है उसके अंदर क्या होता है, in the remnant part of the Rathke's pouch can grow up and can damage chiasma and damage can be bitemporal hemianopia. मतलब क्या होता है, जो रेथेक्स पाउच का कोई रेमिनेंट रह जाता है, मान लीजिए कोई छोटा पार्ट रह गया, और वो छोटा पार्ट क्या होता है फिर धीरे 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 डेवलप होकर बड़ा होने लग जाता है, और जब वो बड़ा होता है तो जहाँ पे रेथेक्स पाउच का जैसे यहाँ पे रेमिनेंट रहता है तो उसके आसपास के कुछ स्ट्रक्चर होता है, जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था हाइपोथैलेमस के बारे में, तो जो हाइपोथैलेमस का स्ट्रक्चर उसके पास होता है, फिर हाइपोथैलेमस से कनेक्टेड होता है अपना ऑप्टिक काइज्मा वो होता है। तो जैसे जैसे इसका साइज़ इंक्रीज होता है तो वो साइज़ इंक्रीज की वजह से वो ऑप्टिक काइज्मा को डिस्टर्ब करता है, और ऑप्टिक काइज्मा को डिस्टर्ब करने की वजह से बायटेम्पोरल हेमिनोपिया की कंडीशन आ जाती है, ठीक है। और फिर वो हाइपोथैलेमस को भी डिस्टर्ब करने लग जाता है, तो हाइपोथैलेमस को डिस्टर्ब करने से भी और कंडीशन आती है, वो आप लोगों को बताता हूँ। तो सबसे पहले जो कंडीशन आती है ऑप्टिक काइज्मा को डैमेज करने की वजह से वो आती है बायटेम्पोरल हेमिनोपिया, ठीक है। फिर उसके बाद आगे जैसे मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो के अंदर बताया था, लास्ट की तीन वीडियो यदि आप लोगों ने देखी हो हाइपोथैलेमस के अंदर, उसके अंदर मैंने सारे न्यूक्लियस डिस्कस किए थे, तो आप लोगों ने यदि वो वीडियो देखी होगी तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि कौन कौन से न्यूक्लियस से क्या क्या होता है, ठीक है। तो मैं आप उसको देख लेना वापस अगर आप लोगों को इसमें समझने में प्रॉब्लम हो तो। जैसा मैंने आप लोगों को बताया था कि पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस है जो अपना सिक्रीट करता है एडीएच, तो ठीक है। अब जब ये रेथेक्स पाउच बड़ा होगा तो हाइपोथैलेमस के न्यूक्लियसों को डिस्टर्ब करेगा, तो कौन से न्यूक्लियस को डिस्टर्ब करने से कौन सी क्या प्रॉब्लम आती है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यदि पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस को मान लीजिए डैमेज कर देता है या इसको कोई परेशानी हो जाती है पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस तो, तो वो रिजल्ट कर सकता है डायबिटीज़ इंसिपिडस की कंडीशन के अंदर, ठीक है। एक्सेसिव यूरिनेशन होता है जिसके अंदर आप लोगों को पता होगा, ठीक है। फिर वेंट्रोमीडियल डैमेज, मतलब ये सेटाइटी सेंटर है, ये कंडीशन मैंने आपको लास्ट बार भी बताई थी कि वेंट्रोमीडियल डैमेज हो सकता है, तो उसके अंदर ओबिसिटी की कंडीशन आ जाती है, मतलब पर्सन फैट हो सकता है, ठीक है। तो हाइपोथैलेमिक ओबिसिटी भी डेवलप हो सकती है पर्सन के अंदर, ठीक है। आगे हम डिस्कस करते हैं तो आगे के अंदर क्या हो सकता है, the hypothalamus is damage can cause sexual disturbance in children and adult, ठीक है। तो यदि वैसे यूजुअली ये चिल्ड्रंस के अंदर होता है, लेकिन यदि एडल्ट के अंदर भी हो तो उसकी कंडीशन भी हम लोगों ने डिस्कस कर रखी है।
तो क्या होता है कि आप लोगों को पता है, मैंने आप लोगों को बताया था कि जो प्री ऑप्टिक न्यूक्लियस होता है उसके पास प्रेजेंट होता है हमारा सेक्सुअल डायमॉर्फिक न्यूक्लियस, और वो जो सेक्सुअल डायमॉर्फिक न्यूक्लियस होता है वो प्रेजेंट होता है हमारी सेक्सुअल बिहेवियर के ऊपर, ठीक है, मेल और फीमेल के अंदर। तो चिल्ड्रंस होता है उनके अंदर यदि बॉयज़ ऑफ फाइव ईयर, मान लीजिए कोई लड़का है उसके अंदर पाँच साल का कोई लड़का है, उसके अंदर sexual behaviour develop sexual behaviour and start growing around the girls called precocious puberty puberty, ठीक है। तो क्या होगा इस कंडीशन क्या होगा, मान लीजिए हाइपोथैलेमस डैमेज हो गया और वो सेक्सुअल डिस्टर्बेंस करेगा। तो सेक्सुअल डिस्टर्बेंस कैसे करेगा कि पाँच साल का कोई मान लीजिए लड़का है, जब तक मैच्योर नहीं होगा लड़का तो उसका उसका वो नहीं बढ़ेगा, आकर्षण नहीं बढ़ेगा किसी भी गर्ल की तरफ, ठीक है। लेकिन इस कंडीशन के अंदर क्या होगा, पाँच साल का लड़का ही लड़कियों के आसपास घूमने लग जाएगा, मतलब उसके इरिटेशन, उसको क्या होगा, मतलब लड़कियों में इंटरेस्ट आने लग जाएगा सिर्फ पाँच साल के अंदर, बिना कोई हार्मोन लेवल के, सिर्फ डिस्टर्बेंस की वजह से, ठीक है। ये कंडीशन हो सकती है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया प्रीकोशियस प्यूबर्टी, मतलब उसकी प्यूबर्टी समय से पहले ही आ जाएगी, ठीक है, due to irritation and disturbance in the pre optic area, मतलब प्री ऑप्टिक एरिया में जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि प्री ऑप्टिक एरिया रेस्पॉन्सिबल होता है, प्री ऑप्टिक एरिया रेस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, सेक्सुअल हार्मोन के लिए, सेक्सुअल डायमॉर्फिक न्यूक्लियस के लिए भी, ठीक है। और यदि अडल्ट के अंदर हो जाता है यही कंडीशन, तो अडल्ट के अंदर क्या होगा, यदि प्री ऑप्टिक न्यूक्लियस डैमेज हो जाता है अडल्ट के अंदर तो इंपोर्टेंसी की कंडीशन आ जाएगी, आप लोगों को पता है इंपोर्टेंसी क्या होती है, ठीक है। और फीमेल के अंदर एमिनोरिया मतलब मेंस्ट्रुएशन साइकिल बंद हो सकती है, ठीक है। तो ये सारी कंडीशन होती है craniopharyngioma के अंदर। ये स्पेलिंग थोड़ी गलत है तो उसको माइंड मत कीजिएगा। तो ये सारी कंडीशन होती है, आप लोग समझ में आ गई होगी। यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you guys.